नमस्कार ये है टॉप न्यूज मैं हूँ विदिया आपके साथ चलिए नज़र डालते हैं अब तक की कुछ खास ख़बरों पर कुरोना मा हमारी लगातार अपने पाउ पसार रही है दुनिया भर में खेलों के टूर्णमेंट या तो रध हो रहे हैं या तो स्थगित हो रहे हैं कुछ ऐसा ही संकट इंडिन प्रिमिर लीग आईपियल पर दिखाई दे रहा है BCCI ने इस टूर्णमेंट को 19 मार्ट से 15 एप्रिल तक के लिए स्थगित कर दिया है तमाम चर्चाओं के बीच फिलहाल आईपियल पर कोई रास्ता बनता नहीं दिख रहा है अगर ये टूर्णमेंट नहीं होता है और उस्ट्रेलिया में होने वाला T20 वर्ल कप आयोजित ह होता है तो सवाल उठता है कि पूर्व भारतिये कप्तान MS Dhoni का क्या होगा क्या उनकी टीम इंडिया में वापसी होगी या नहीं दरसल दुनिया भर के क्रिकेट फैंस की निगाएं दोनी की वापसी के लिए IPL पर लगी थी कप्तान विराट कोली और कोच रवी शास्त्री भी कहा था कि दोनी की वापसी पर IPL तक इंतजार करना चाहिए दूसरी और विरेंद्र सहवाग ने कहा था कि अब तीम में बदलाव की जरूरत नहीं है शास्त्री ने अपने बयान में कहा था कि दोनी खुद को टीम पर नहीं ठोकते दोनी निश्चित रूप से IPL में खे करोना वाइरस के बढ़ते मरीजों की संख्या को देखते हुए BMC ने साफ सफाई पर जोर लगा दिया है मुंबई में सारवजानिक स्थानों पर थूपने वालों से BMC ने 1000 रुपे जुर्माना वसूला शुरू कर दिया है इसके लिए मार्शल्स को खास तौर पर सतर्क र पर जाती है इसलिए इसे रोकने के कड़े उपाय किया रहे हैं उन्होंने बताया कि पहले सरवजानिक स्थानों पर थूपने वालों से 200 रुपे जुर्माना वसूल किया जाता था अब इसे बढ़ा कर 1000 रुपे कर दिया गया है उनका मानना है कि जुर्माना बढ़ाने से लोग खुले में थूपने से बचेंगे बुदबार शाम तक 111 रुपे जुर्माना वसूल आ गया मुंबई में दुकाने खोलने और बंद होने का समय तैय करने का अधिकार BMC को दिया गया है सरकार ने दुकानदारों से अपील कि है कि वो दुकानों के खोलने या बंद हो कर दूसरे दिन बंद भी रख सकता है. मेडिकल स्टोर, दूद, खादे पदाट, सबजी, खिराने की दुकानों पर ये नियम लागू नहीं होगा. पाकिस्तान में कोरोना वाइरस तेजी से लोगों को अपनी चपेट में ले रहा है. हालकि वहां की सरकार इसे लेकर कितनी घंबीर है, इस पर सवाल खड़े होने लगे है. दरसल एरान से पाकिस्तान वापस लोटे लोगों को बॉर्डर के पास ही कॉरंटीन किया गया है. जिस जगा पर इन लोगों को रखा गया है, वो कोई क्वारंटीन सेंटर नहीं, बलकि तंबू है. तफ्तान क्वेटा लाइन के पास बड़ी संख्या में तंभू लगा कर इन लोगों को ऐसे हालात में रखा गया है जिससे सरकार और प्रशासन की किरकिरी हो गई है सोशल डिस्टेंसिंग के लिए शेहर बंद करने से इंकार कर चुकी सरकार आखर कैसे इस सिती से निपटने की कोशिश कर रही है ये एक बड़ा सवाल बन गया है कॉरिंटीन के नाम पर बनाए गए कैंप में सीमित मेडिकल सुविधा हैं जैसे हालात यह हैं उनसे लोगों के मन में बिमारी के और पहलने का डर भी पैदा हो गया है कैंप में रखे गए एक शक्स का कहना है कि अगर उन्हें कैंप पहुशने से पहले वाइरस इंफेक्शन नहीं हुआ और कैंप पहुशने के बाद वो पॉजिटिव निकले तो उन्हें आश्चर्रे नहीं होगा वहां रखे गए लोगों ने बताया है कि पानी या फ्लश की सुविधा भी नहीं है पाकिस्तान में अब तक कॉरोना के 301 मामले सामने आ चुके हैं और दो लोगों की मौत की भी खबर है उधर पाकिस्तान पी-एम इमरान खान ने कॉरोना को हराने की सबसे एहम हतियार सोशल डिस्टिंसिंग को लागू करने के लिए शेहरों को बंद करने से साफ इंकार कर दिया है जिससे ये सवाल बरकरार है कि आखिर देश इस चनौती से निपटने की तयारी कैसे कर रहा है खास कर तब जब स्वास्ते सेवाओं की हाला इतनी लाचार है संसद में आज पूर्फ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रंजन गोकोई ने राज्यसभा सदस्य के रूप में शपतली इस दोरान विपक्ष का हंगाम भी देखने को मिला कॉंग्रिस के नेत्रित्वी में विपक्षी नेताओं ने शेम शेम के नारे भी लगाए राज्यसभा की कारिवाई शुरू होने पर गोकोई जैसे ही शपतले ने निर्धारित स्थार पर पहुचे वैसे ही विपक्षी सदस्यों ने शोर शराबा शुरू कर दिया विपक्ष ने सदन से वॉक आउट भी किया कानून मंत्री रवी शंकर प्रसाद ने परटबार करते हुए कहा कि कई पूर्फ CGI और मशूर हस्तियां इस सदन का हिसा बन चुके हैं आपको बता दे कि राश्रपती रामनात कोविन ने सरकार की अनुशंसा पर सोमभार को गोगोई को राजसभा के लिए मनोलित किया था विपक्ष ने गोगोई को राजसभा के लिए नमित के जाने की कड़ी आलोचना की है यह है अभी की कुछ खास खबरे और खबरों के लिए जुड़े रहिए NBT Online के साथ सब्सक्राइब कीजे नभारत ताइम्स का यूट्यूब पेज और लाइक कीजे नभारत ताइम्स का फेस्बुक पेज